हेलो फ्रेंड्स, मैं आज इस वीडियो में आपको महिला पर्यवेक्षक में यूनिट फोर शिशु की प्रारंभिक देखभाल एवं शिक्षा का Part 1 बताऊंगी, जिसमें मैं आपको बाल विकास का परिचय के बारे में बताऊंगी। तो चलिए देखते हैं यूनिट फोर्थ का Part 1. बाल विकास का परिचय। इसमें विकास से तात्पर्य है, विकास एक ऐसी प्रक्रिया है जो बालक के गर्भावस्था से लेकर जीवन पर्यंत एक क्रम में चलती है तथा प्रत्येक अवस्था का प्रभाव दूसरी अवस्था पर पड़ता है। यह मानसिक, भावनात्मक, सामाजिक और बौद्धिक आदि पक्षों में परिपक्वता विकास कहलाता है। विकास के ही पूरक होती है वृद्धि। वृद्धि अर्थात शारीरिक संरचना या आकार में बढ़ोतरी को वृद्धि कहते हैं। अब बाल विकास परिचय के कुछ पॉइंट्स देखते हैं। फर्स्ट है, बाल विकास का अध्ययन शिक्षा मनोविज्ञान का महत्वपूर्ण अंग होता है। सेकंड ऑप्शन है, एक शिक्षक एवं माता-पिता को बाल विकास का ज्ञान होना आवश्यक है, क्योंकि शिक्षक एवं माता-पिता ही बालक के विकास कराने की पहली सीढ़ी होते हैं। अगला पॉइंट है, बाल विकास में बालक की उन मानसिक, शारीरिक और मनोवैज्ञानिक विशेषताओं तथा योग्यताओं को शामिल किया जाता है जिनका विकास प्रायः गर्भावस्था की अवस्था से लेकर परिपक्व अवस्था तक चलता है। अगला पॉइंट है, बाल विकास का प्रारंभ गर्भावस्था से ही प्रारंभ हो जाता है। अब हम बालक के विकास की अवस्थाएं देखते हैं। बालक के विकास की तीन अवस्थाएं होती हैं। पहला है शैशवावस्था, जो जीरो से पाँच वर्ष तक होती है। इस अवस्था में बालक पूर्णतः नए वातावरण में समायोजित होता है। अगली अवस्था है बाल्यावस्था, जो छह से बारह वर्ष तक होती है। इस अवस्था में बालक समाज में रहना सीखता है। इस अवधि में बालक का अधिकांश समय विद्यालय में तथा मित्र मंडली में व्यतीत होता है। अगली अवस्था है किशोरावस्था। यह बारह से अठारह वर्ष तक होती है। किशोरावस्था को बाल जीवन की अंतिम अवस्था कहते हैं। इसके आगे युवावस्था आती है। किशोरावस्था को बाल विकास की स्वर्ण अवस्था कहते हैं। इस अवस्था में बालक के व्यक्तित्व का पूर्ण विकास होता है। स्टेनहॉल ने किशोरावस्था को जीवन का सबसे कठिन काल, तूफान व संघर्ष एवं विरोध की अवस्था कहा है। जैसे जैसे बालक की उम्र बढ़ती है तो सामान्यतः उसके शारीरिक आकार एवं भार में वृद्धि होती है। वृद्धि एवं विकास में क्या अंतर है ये देखते हैं। वृद्धि और विकास एक दूसरे के पूरक होते हैं, मतलब एक दूसरे पर आश्रित होते हैं। तो इसमें हम अंतर देखते हैं। विकास एक गुणात्मक प्रक्रिया है और वृद्धि एक परिणात्मक प्रक्रिया है। विकास में संपूर्ण व्यक्तित्व का विकास संबंधी परिवर्तन होता है, जबकि वृद्धि में लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई आदि में परिवर्तन होता है। विकास निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है।
लेकिन वृद्धि युवावस्था तक चलने वाली प्रक्रिया है। बाद में यह धीरे धीरे रुक जाती है। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि विकास और वृद्धि एक दूसरे के पूरक होते हैं। अलग अलग पॉइंट के हिसाब से बालक के विकास की प्रक्रिया देखते हैं। बुद्धि के अनुसार ऐसा देखा गया है कि उच्च बुद्धि वाले बालकों का विकास अपेक्षाकृत तीव्र गति से होता है। लिंग के आधार पर देखते हैं, सामान्यतः लड़कियाँ लड़कों की अपेक्षा जल्दी बढ़ती हैं। पोषाहार के आधार पर उचित पोषाहार से बालक का विकास तीव्र गति से होता है। परिवार की स्थिति के अनुसार देखते हैं, शिक्षित एवं जागरूक परिवार के बच्चे अच्छा विकास करते हैं। अगला है स्वास्थ्य के अनुसार। स्वस्थ रहने वाले बच्चों का विकास तेज़ी से होता है। बालक के विकास पर अनुवांशिकी का भी प्रभाव पड़ता है। बालकों के विकास पर उसकी संस्कृति एवं परंपराओं का भी प्रभाव पड़ता है। अब हम देखेंगे प्रीनेटल विकास। इसमें फ़र्स्ट है, बच्चे का विकास गर्भधारण करने के साथ ही प्रारंभ हो जाता है। अगला है, स्वस्थ एवं सुरक्षित प्रसव के लिए प्रारंभ से उचित उपाय करना चाहिए। अगला पॉइंट है, गर्भावस्था के दौरान कम से कम पाँच बार प्रसव पूर्व जाँच कराना आवश्यक है। अगला पॉइंट है, गर्भवती महिलाओं को संतुलित आहार ही लेना चाहिए। अगला पॉइंट है, गर्भवती महिलाओं को आयरन एवं फॉलिक एसिड की गोलियाँ भी लेना चाहिए। अगला पॉइंट है, गर्भावस्था के दौरान एक माह के अंतर में टिटनेस के दो टीके लगवाने चाहिए। अब हम देखेंगे प्रथम तीन वर्ष में विकास। इसका फ़र्स्ट पॉइंट है, ज़ीरो से तीन वर्ष की अवस्था को शैशवावस्था कहते हैं। इस अवधि में बच्चे का विकास तीव्र गति से होता है। बच्चा छह माह तक पूर्णतः माँ के दूध पर निर्भर रहता है। छह माह के बाद पूरक पोषण आहार देना शुरू कर देना चाहिए। इस अवस्था में बच्चे की विशेष देखभाल करना चाहिए तथा बच्चे को सभी आवश्यक टीके लगवाने चाहिए। बच्चे को प्रोटीन युक्त आहार देना चाहिए। इस अवस्था में शिशु अपने आसपास के वातावरण से बहुत कुछ सीखना शुरू कर देता है। अगला है तीन से छह वर्ष के मध्य का विकास। इस अवस्था को पूर्व बाल्यावस्था भी कहते हैं। अगला पॉइंट है बच्चे को ज़रूरी संतुलित आहार देना चाहिए। अगला पॉइंट है बच्चा आंगनवाड़ी केंद्र में व्यवहारिक ज्ञान खेल खेल में सीखना स्टार्ट कर देता है। अगला पॉइंट है चार से पाँच वर्ष की आयु में बालक रंग एवं आकृतियाँ समझना शुरू कर देता है। अगला है छह वर्ष के बालक को दाएँ तथा बाएँ का ज्ञान हो जाता है। अगला है बच्चे शब्दों का निर्माण करने लग जाते हैं। अगला पॉइंट है इस अवधि के बच्चे संवेगों को नहीं छुपा पाते, जैसे आशा, भय, निराशा, प्रेम आदि स्पष्ट दिखते हैं। अगला पॉइंट है इस अवस्था में बालक का समाजीकरण प्रारंभ हो जाता है। फ्रेंड्स, यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और इसी टाइप के वीडियोस देखते रहने के लिए मेरे चैनल Shakuntalam Creation को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.